ओँ대 करें तो आज किसे विडियो में हम प्रूफ करने वांखें हैं जनरल प्रॉपर्टीSowy caste definite integrals के थर्ड प्रॉपर्टी को मैंने इसके पहले लिए डियो ते पूफ किया है अकर आपने नहीं देखाया तो आप उसे जाकर दरूर देखियेगा और इस पीडियो में हम प्रूफ करने वाले हैं तो और प्रापरेटी को जिसमें तीसरी प्रापरेटी मारी ये है कि अगर limit A से B तक है और F of Dx है तो हम इस limit को break कर सकते हैं break ऐसे कर सकते हैं पहले हम A से B तक ना जाकर Tanakar पहले हम A से C तक integrate करते हैं फिर C से B तक यहां पर ध्यान रहे कि जो आपका C होगा वो greater than A होगा but it's more than B होगा मतलब अगर यहां पर limit होती 2 से 4 मतलब 2 से 4 तो हम क्या करते 2 से 3 और 3 से 4 करते ओके इस तरीके से अगर आपको जैसे क्या है 2 से 6 तक दिया हुआ है limit है 2 से 6 तक तो आप एक बार इसको तोड़ सकते हो 2 से 2 से 3 3 से 4 फिर लिमिट और बना सकते हो 4 से 5 फिर 5 से 6 तो मतलब आप जितनी फिर चाहें लिमिट बना सकते हैं लिकिन इक बात ध्यान रखें कि जो दूसरी limit होगी जैसे यहां पर हमने C लिया तो C क्या होगा A से बढ़ा होगा जैसे अगर यहां पर limit 2 से 6 तक है तो हम पहले क्या लें कि 2 उसके बाद 2 से हम 3 तक ले सकते हैं फिर 3 से 4 फिर 4 से 5 इस तरीके से हम लिमिट को ले सकते हैं तो आईए इसको प्रूफ करते हैं देखिए सबसे पहले हम माल लेते हैं let f of x integration of f of x dx is equal to capital f of x उके उसके बाद अब हम इसको प्रूफ करते हैं देखिए पहले हम left hand side लेकर चलते हैं left hand side यहां पर दिया हुआ है limit a to b f of x dx तो हम इसको integrate करेंगे यह आएगा f of x और यह हो जाएगा a to b limit लगी हुए है जब भी हम limit को रखते हैं definite integral में तो जहां पर x होता है वहां पर पहले हम upper limit रखते हैं फिर lower limit sorry lower limit को रखते हैं यह हमारा क्या है f है ओके तो हमारा lhs इतना आ गया अब हम rhs को solve करते हैं rhs में हमें यहां पर दो integral दिये हुए हैं पहले हम इस integral को solve करेंगे फिर इस integral को तो चलिए देखते हैं किस तरीके से हम इसको solve करेंगे तो हमारा यह है a to c f of x dx plus c to b हमारी limit है और f of x dx है तो इसको हम solve करते हैं किस तरीके से यहां पर आप देखते हो कि इसका जो f of x dx का integral होगा वह मैंने माना हुआ था कि वह होगा f of x पिर यहां पर limit हम लगाते हैं a to c plus f of x का integral कितना होगा इतना ओके अब limit c to b लगाते हैं यहां पे जो limit था हमने इसको रख दी अब हम value रखते हैं जब भी हम value रखते हैं तो जहां पर एक से पहले हम upper limit रखते हैं minus लगाते हैं तो यहां से यह हो जाएगा f of c minus f of a plus f of b minus f of c तो यहां से f of c, f of c cancel out हो जाएगा और यह negative में है, यह positive है तो हम इसको पहले लिखते हैं f of b minus c, f of, sorry, capital f है यहां पर भी capital f होगा, capital f of a तो जहां जैसे कि आप देखो जाएगा है कि यह हमारा RHS है और RHS हमारा कितने की equal आया हुआ है, LHS की equal आया हुआ है तो हम कहेंगे कि यह proof हो चुका है अब हम चलते हैं, चौथी property पर तो अब हम proof करेंगे इस property को, तो दिखिए इस property को proof करने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहां पर हम माल लेते हैं कि let, जो यहां पर A-X लिखा हुआ है, माल लेते हैं let A-X is equal to T, तो यहां से हम जानते हैं कि dx is equal to हो जाएगा minus dt, अगर हम इसको T मानते हैं तो dx is equal to minus dt हो जाएगा, यह प्रतियस्थापन में आपने पढ़ा होगा, उसके बाद dx is equal to dt हो जाएगा, क्योंकि यहां पर definite integral limits भी हैं, तो हम देखते हैं, जब X, यहां से अगर हम देखें, limit किस तरीके से चेंज़ होगी जब when X is equal to 0, जब X is equal to 0 होगा, तो आप यहां पर X is equal to 0 रखें, तो आपको क्या मिलता है, T is equal to A, उसके बाद जब X is equal to A है X is equal to A है, तो इसमें अगर आप X की जगाँ A रखते हो, तो आपको मिलता है T is equal to 0, तो हमें limit पता चल गई किस तरीके से चेंज होगी, अब हम क्या करते हैं, राइट हैंड साइड को लेकर चलते हैं, तो सबसे पहले हम लिखते हैं, राइट हैंड साइड, राइट हैंड साइड में हमारा 0 to A है, और F of A minus X dx है, ओके, अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर value को put करते हैं, सबसे पहले हम limit लिखते हैं, देखें, यहाँ पर lower limit जो थी, lower limit क्या थी, जब x 0 था, x 0 था, तो t क्या होगा, a हो जाएगा, ओके, upper limit क्या है, upper limit हमारी a है, जब x is equal to है, तो t is equal to 0, तो यहाँ पर limit 0 हो जाएगी, उसके बाद function है, यहाँ पर a minus x को हमने कितना माना हुआ है, t, तो यहाँ पर हम लिखते हैं, t, और बाहर कितना हो जाएगा, dx, dx की value कितनी है, dt minus में है, तो हम minus को यहाँ बाहर लगा देते हैं, ओके, यह इतना हो गया, अब आपक पहली property से पता होगा, पहली property मैं आपको याद दिलाता हूँ, कि पहली property, क्या थी, पहली property यह थी, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, पहली property, पहली property यह थी, कि अगर कोई limit a to b, यह of x, dx है, इस तरीके से, तो अगर हम limit को change करते हैं, मतलब जो upper limit है, उसको lower, और जो lower limit है, तो minus लग जाती है, तो यहाँ पर x होगा, अगर हम इसको ध्यान से देखें, तो अगर हम, जैसे यहाँ पर minus लगा हुआ, यहाँ पर 0 से a तक है, अगर इसकी limit को हम change करें, तो minus, तो इसको हम लिख सकते हैं, 0 to a, f of t and dt, इसको हमने कैसे किया, हमने यहाँ पर minus था, यहाँ और limit को हमने change कर दिया, यहाँ पर lower limit यह थी, और upper limit 0 थी, तो हमने इसको lower limit 0 कर दिया, अपर limit को एक कर दिया, और यहाँ पर इस property का use करके, हमने इसको ऐसे बना दिया, आप इस property को देख सकते हैं, यह पहले property हैं, जो मैंने probe कराए हुई थी, यह फ of t हो गया, और उसके कोई limit है, a to b, f of x, dx is equal to f of a, sorry, a to b, f of t, and dt, मतलब की function अगर सेम रहेगा, तो limit सेम रहेगी, तो variable हम बदल सकते हैं, वही काम हम यहाँ पर करने वाले हैं, यहाँ पर दिखे, limit सेम हम रखेंगे, 0 to, sorry, 0 to a, limit हम सेम रखेंगे, function भी हम सेम रखेंगे, variable को हम बदल देंगे, तो जो की हमारा क्या है, आप यहाँ से देख सकते हो, हमारा LHS क्या है, ना पर LHS आप देख सकते हो, LHS जो है, वह हमारा, sorry, हाँ, LHS हमारा आचुका है, जो की इसका proof है, कि यह proof हो गया है,